हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ झटपट से बन जाने वाले बहुत ही मज़ेदार स्नैक्स की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसे हम गेहूं के आटे से बनाकर तैयार करेंगे। आप इसे एक बार बनाकर तीन महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये उतने ही क्रिस्पी बने रहेंगे। और इन्हें खाने के बाद आप मार्केट से स्नैक्स लाना बिल्कुल ही भूल जाएंगे। चलिए तो फटाफट से इस मज़ेदार से नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका एक डो तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया है, नॉर्मल आटा है जिससे हम चपाती बनाते हैं। और इसी में डालेंगे अब एक छोटी चम्मच अजवाइन। हाथों से रगड़ कर इसको हम आटे में डालेंगे, जिससे बहुत ही बढ़िया इसका फ्लेवर आएगा नाश्ते में। और अब इसमें डाल देंगे चौथाई चम्मच से भी कम काली मिर्च पाउडर। आप कुटी हुई काली मिर्च भी डाल सकते हैं या फिर इसे स्किप भी कर सकते हैं। और एक छोटी चम्मच इसमें हमने नमक डाल दिया है। बस सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो आज इसे हम गेहूं के आटे से बना रहे हैं, जिससे ये बहुत ही ज़्यादा हेल्थी होने वाले हैं। और नाश्ते को खस्ता क्रिस्पी बनाने के लिए इसमें डालेंगे तेल। तो सरसों का तेल छोड़कर आप कोई भी कुकिंग ऑयल इसमें डाल सकते हैं जिसमें स्मेल ना हो। तो अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए, आटे में तेल को हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये बिल्कुल परफेक्ट है या नहीं। तो ये देखिए, इस तरह से जब हम इसको बांध रहे हैं तो अच्छे से इसके लड्डू बन रहे हैं। तो मोयन इसमें बिल्कुल परफेक्ट लगा है। तो यहाँ पर हमने एक तिहाई कप तेल लिया था, जिसमें तीन चम्मच के तकरीबन तेल बच गया है। और अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा पानी आप इसमें डालते जाइए और इसका एक सख्त डो तैयार करिए। तो पानी आप थोड़ा-थोड़ा ही डालिएगा, नहीं तो ये आटा गीला हो जाएगा और फिर इसमें और ज़्यादा आटा डालना पड़ेगा। तो बहुत थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें पानी डाल रहे हैं और इसका एक सख्त डो तैयार करेंगे। तो ये देखिए, डो हमने लगाकर तैयार कर लिया और इस हमने सख्त ही लगाया है। तो ये देखिए, डो हमारा तैयार है और इस डो को हम रेस्ट नहीं कराएंगे, नहीं तो ये सॉफ्ट हो जाएगा। तो तुरंत ही चलिए इसका हम नाश्ता बनाते हैं। तो सबसे पहले डो के दो पार्ट कर लेते हैं। अब एक पार्ट लेंगे और इसे हम थोड़ा सा चिकना करेंगे। तो ये देखिए, स्लैब पर ही हम इसे मसलते हुए चिकना कर लेते हैं। तो नाश्ते का डो हमने थोड़ा सा सख्त लगाया है, तो इसे थोड़ा सा मसलने में आपको ताकत लगेगी। तो ये देखिए, लोई बनकर हमारी तैयार हो गई और अब इसे हम रोटी जितना पतला ही बेल लेंगे। तो इसे बेलने के लिए आपको घी या सूखे आटा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसे हमने सख्त गूँथा है तो ये बिल्कुल भी आपके बेलन या चकले पर चिपकेगा नहीं। तो ये देखिए, इसकी हमने एक बड़ी सी रोटी बना ली है। तो इसे हम स्लैब पर ही बेल रहे हैं क्योंकि चकला छोटा पड़ जाएगा।
तो ये देखिए बेलकर हमारी तैयार हो गई एक रोटी। और ये देखिए हम आपको दिखा रहे हैं, बिल्कुल इसे हमने रोटी जितना पतला ही रखा है। और यहाँ पर हमने एक ढक्कन लिया है, इससे हम नाश्ते को शेप देते जाएंगे। तो ये देखिए रोटी पर आधा आधा इसको करके रखते जाएंगे तो काजू के शेप में ये नाश्ता बनकर तैयार होता जाएगा। ये देखिए, तो चलिए फटाफट से नाश्ता हम बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो इस नाश्ते को हम गेहूं के आटे से बना रहे हैं। आप चाहें तो इसे मैदे से भी बना सकते हैं या एक कप गेहूं का आटा और एक ही कप मैदे से भी इस नाश्ते को बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो लीजिए सारा नाश्ता बनाकर हमने इस तरह से ये देखिए तैयार कर लिया। तो इसे हमने एक प्लेट में रख लिया है। ये बिल्कुल भी आपस में चिपकेंगे नहीं। इन्हें हम फ्राई करेंगे तो ये अपने आप ही अलग हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया था। गरम तेल में इसे हम पहले डाल कर देखते हैं। तो ये देखिए हल्के हल्के से बबल्स आ रहे हैं। तो नाश्ते को हम अब डाल देते हैं और उसके बाद गैस की फ्लेम लो कर देंगे। लो फ्लेम पर ही इसे हम धीरे धीरे फ्राई करेंगे। तो आधा नाश्ता इसमें हमने डाल दिया है और आधा हम बाद में सेकेंगे। तो ये देखिए इसमें डालते ही ये देखिए सारा नाश्ता बिल्कुल अलग हो चुका और ये फूल भी गया है। तो बस गैस की फ्लेम लो रखेंगे और इन्हें उलट पलट करते हुए बढ़िया सा गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। तो ये देखिए हल्का हल्का सा इस पर कलर चेंज हो गया है। तो कुछ सेकेंड इसे हम और फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए कितना बढ़िया इस पर कलर आ चुका है। तो फटाफट से अब इसे हम निकाल लेते हैं और दूसरे बैच का भी बिल्कुल इसी तरह से नाश्ता बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है। आवाज़ सुनिए, ये देखिए। तो इसी तरह से सारा नाश्ता हमने बनाकर तैयार कर लिया। ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है। तोड़कर भी हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी है। मैदे से भी ये नाश्ता खाने में टेस्टी लगता है। तो बिना काजू के ही हमारा काजू स्नैक्स बनकर तैयार है। तो इस पर थोड़ा सा हम कश्मीरी लाल मिर्च छिड़क देंगे और थोड़ा सा इस पर नमक डाल देंगे, जिससे इनका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो लीजिए फटाफट से सिर्फ 10 मिनट में ये मज़ेदार सा स्नैक्स बनकर तैयार हो गया। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तब इसे आप एयर टाइट डब्बे में बंद करके तीन महीने तक स्टोर कर सकते हैं। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो कैसी लगी आपको आज की हमारी ये मज़ेदार सी गेहूं के आटे से बने काजू स्नैक्स की रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताएं। रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। Thank you.